हेलो हाय नमस्कार आप सभी को। आज हम अपने चैनल पर रिव्यू कर रहे हैं और पूरी जानकारी दे रहे हैं almox 500 mg capsule के बारे में। तो आज आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिलेगी, इसके फ़ायदे व नुकसान के बारे में, इसकी एमआरपी के बारे में, इसके साल्ट कंटेंट के बारे में और इसको किस बीमारी में यूज़ करते हैं, इसके डोजेज़ क्या हैं, पूरी जानकारी मिलेगी। तो इस कैप्सूल में कितना है दम, क्या है इसमें कम, सब बताएंगे हम। स्वागत है आपका हमारे चैनल reviews adda में और मैं हूं सोनू राघव। जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पर सभी तरीके की दवाइयों की जानकारी देता रहता हूं और वीडियो बनाता रहता हूं। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले almox 500 mg capsule के बारे में आपको बहुत ही ज़रूरी और महत्वपूर्ण जानकारी देता दे देता हूं कि इस कैप्सूल को वो लोग ना खाएं जिनको गुर्दे से जुड़ी कोई भी समस्या है, बीमारी है या प्रॉब्लम है, वो लोग इसको ना खाएं। और ये मार्केट में बहुत ही सस्ता मिल जाता है, एमआरपी से 50-60% डिस्काउंट होकर ये बहुत ही सस्ता मार्केट में मिल जाता है। अब जान लेते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। तो एक तो ये एंटीबायोटिक कैप्सूल है और किसी भी तरीके का फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है उसमें इसको यूज़ किया जाता है। बुखार में बहुत अच्छा काम करता है ये कैप्सूल और बहुत ही अच्छा रहता है। और आँखों में इन्फेक्शन हो जाता है, कानों में या आपके गले में इन्फेक्शन हो जाता है या किस कोई चोट का इन्फेक्शन है, आपकी चोट ठीक नहीं हो रही है, उसमें बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है। या आपके कोई चोट लगी है जिसमें टाँके लगाए गए हों, उसका घाव रह जाता है, उसको भरने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। या दांतों मसूड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है, जोड़ों में, जो शरीर में जोड़ होते हैं हमारे, जॉइंट पेन होता है, उसमें इन्फेक्शन होता है, उसमें बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है ये कैप्सूल, जो कि बहुत ही अच्छा है। अब मैं आपको बता देता हूँ इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो अगर आपको इसको लेने के बाद चक्कर आते हैं, उल्टी होती है, पेट दर्द होता है, तो इसको खाना तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर से सलाह लें। और इसके डोजेज़ के बारे में मैं बात करूं तो इसकी डोजेज़ डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लें, अपनी मन मर्जी से इसका डोजेज़ नहीं लें, नुकसान हो सकता है। यही थी आज की मेरी जानकारी almox 500 mg capsule के बारे में। तो मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। मैं ऐसे ही वीडियो बनाता रहता हूं और अच्छी अच्छी जानकारी देता रहता हूं। Thank you so much.